हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे आइसक्रीम प्रीमिक्स। इस प्रीमिक्स से हम ढेर सारे फ्लेवर बना सकते हैं घर पर। इस आइसक्रीम को आप बिना ढक्कन लगाए आप इसे फ्रीजर में रख सकते हैं और इसमें आइस क्रिस्टल भी नहीं जमेगी। इस आइसक्रीम में हम डालेंगे क्रश। तो सबसे पहले हम आइसक्रीम प्रीमिक्स बना लेते हैं। मैंने जार ले लिया है, इसके अंदर हम डाल देंगे आधा कप शक्कर। मिल्क पाउडर हम डाल देंगे वन फोर्थ कप। अब हम जार के अंदर डाल देंगे कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर मैंने तीन बड़े चम्मच डाल दिया है। आइसक्रीम बनाने के लिए हम जीएमएस और सीएमसी पाउडर लेंगे। ये पाउडर किसी भी ग्रोसरी स्टोर पर आराम से मिल जाते हैं। आइसक्रीम को स्मूथ बनाने के लिए हम डाल देंगे जीएमएस पाउडर दो बड़े चम्मच और इसमें हम डाल देंगे सीएमसी पाउडर आधा चम्मच। इन सभी चीज़ों को हम मिक्सर जार में महीन पीस लेंगे और इसका एक फाइन पाउडर बना लेंगे। आइसक्रीम प्रीमिक्स हमारा तैयार हो गया है। इसे मैं डाल दूंगी बाउल के अंदर। इस आइसक्रीम प्रीमिक्स के अंदर मैंने किसी तरह का फ्लेवर नहीं डाला है। अगर आपको chocolate icecream बनाना है तो इसके अंदर आप डाल देंगे one fourth cup cocoa powder और एक चम्मच कॉफ़ी ऐड कर सकते हैं और आप इसे फ्रिज में एक साल तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। एक लीटर दूध लिया है मैंने। दूध फुल फैट ही हमें यूज़ करना है, इससे आइसक्रीम बहुत ही क्रीमी बनती है। और इसमें हम मिला देंगे आइसक्रीम प्रीमिक्स जो हमने बनाया था ना, उसे डाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। अगर आपको आइसक्रीम आधे लीटर की बनाना है तो इसमें प्रीमिक्स आप आधा डाल दें। कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है। दूध को हमें लगातार चलाते हुए गर्म कर लेना है। दूध को लगातार चलाते रहना ज़रूरी है। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। दूध गाढ़ा होने तक हमें इसे पकाना होगा। दूध को गाढ़ा होने में चार से पाँच मिनट लगे हैं। आप देख सकते हैं दूध गाढ़ा हो चुका है। मैंने दूध को ठंडा कर लिया है और अब हम इसे छान लेंगे। इसमें जो लम्स बने हैं ना, वो सब निकल जाएंगे। अब हमें इसे लगातार चलाते हुए ठंडा कर लेना है, नहीं तो मलाई की परत जम जाएगी और आइसक्रीम अच्छी नहीं लगेगी। और ये देखिए दूध पूरा तरह से ठंडा हो चुका है और ये देखिए गाढ़ा भी हो गया है। ठंडा होने के बाद दूध और गाढ़ा हो जाता है। अब हमें करना क्या है, इसे हम रख देंगे फ्रीज़र के अंदर। दूध पूरी तरह से ठंडा हो गया, इसे हम ढककर फ्रीज़र के अंदर चार से पाँच घंटे हमें इसे रखना है। मैंने दूध को पाँच घंटे बाद ही निकाला है। आप देख सकते हैं आइसक्रीम पूरी तरह से सेट नहीं हुई है। इस तरह से हमें सेमी सेट आइसक्रीम चाहिए। और इसमें थोड़े से क्रिस्टल भी जम गए हैं तो इसे हम एक चम्मच की हेल्प से निकाल लेंगे। इसे हम बीटर की हेल्प से बीट कर लेंगे। इस मिश्रण को हमें आठ से दस मिनट तक अच्छी तरह से बीट करना है। जैसे जैसे हम बीट करेंगे ना, ये मिश्रण फ्लफी होता जाएगा। और अब हम इसमें डाल देंगे क्रीम।
क्रीम मैंने आधा कप डाला है। अगर आपके पास में क्रीम नहीं है तो आप घर की मलाई भी इसमें डाल सकते हैं। और हम इसे फिर से बीट करना शुरू कर देंगे। आप देख सकते हैं क्रीम की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है और ये देखिए हमारा क्रीम तैयार हो गया है। इस बेस से हम बनाएंगे काफ़ी सारे फ्लेवर्स। मैंने एक बाउल ले लिया है आइसक्रीम के लिए, चाहे तो आप इस तरह से कंटेनर भी ले सकते हैं। कॉफ़ी के फाइबर कप आते हैं ना, आप उसे भी ले सकते हैं। एक एक करके सभी बाउल में मैं आइसक्रीम बेस को डाल दूंगी। बाउल को हमें पूरा नहीं भरना है, थोड़ा सा हम खाली रखेंगे। अब मैं बाउल में डाल दूंगी रोज़ क्रश। अगर आपके पास में क्रश नहीं है तो आपको इसमें कलर और एसेंस दोनों ही ऐड करना होगा। और ये देखिए मैंने थोड़ा पिंक जेल कलर डाल दिया है और इसे हम मिला लेंगे। मैंने ऊपर से डाल दिया है थोड़ा सा रोज़ क्रश और इसके ऊपर हम डाल देंगे कलरफुल जो टूटी फ्रूटी आती है ना, उसे डाल देंगे। अब हम दूसरे आइसक्रीम बनाएंगे। इसमें मैंने पाइनएप्पल क्रश डाल दिया है बाउल के अंदर और इसे हम मिला लेंगे। इसमें मुझे थोड़ा कलर कम लग रहा है तो इसमें मैं जेल कलर ऐड कर दूंगी। जेल कलर आपको आराम से मार्केट में मिल जाते हैं और इसके ऊपर हम कटे हुए बादाम और केसर से गार्निशिंग कर देंगे। अब हम लेंगे स्ट्रॉबेरी क्रश। स्ट्रॉबेरी क्रश मैंने बाउल के अंदर डाल दिया है और इसे भी हम मिला लेंगे। इस आइसक्रीम में मैं किसी तरह का कलर ऐड नहीं कर रही हूँ। इसे हम सिंपल ही रखेंगे और इसके ऊपर हम डाल देंगे चोको चिप। और ये देखिए मैंने गार्निशिंग कर दी है। अब हम vanilla icescrime बनाएंगे। वेनिला एसेंस मैंने ले लिया है आधा चम्मच, बाउल के अंदर डाल दिया है और इसे हम मिला लेंगे। ग्रीन कलर की टूटी फ्रूटी से हम गार्निशिंग कर देंगे। इन सभी आइसक्रीम को हम रख देंगे फ्रीजर के अंदर लगभग आठ से दस घंटे। चाहे तो आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। मैंने और बाउल ले लिए हैं और इसे हम क्रीम से भर देंगे। हम बनाएंगे Oreo icecream. Oreo biscuit को तोड़ के मैंने बाउल के अंदर इस तरह से डाल दिया है और इसे हम मिला लेंगे और इसके ऊपर हम रख देंगे ओरियो बिस्किट। ओरियो बिस्किट को मैंने बीच में से तोड़ लिया है और इसका क्रीम मैंने निकाल लिया था। बटर स्कॉच क्रश लिया है और इसे मैं डाल दूंगी बाउल के अंदर और इसे हम मिला लेंगे। मुझे इसमें कलर कम लग रहा है तो इसमें मैं कलर ऐड कर दूंगी। अगर आपके पास में एसेंस और कलर नहीं है तो आप इमल्शन भी ऐड कर सकते हैं। और ऊपर से मैं गार्निशिंग कर दूंगी टूटी फ्रूटी की। मैंने लिया है ब्लूबेरी एसेंस। वन फोर्थ चम्मच मैंने एसेंस बाउल के अंदर डाल दिया है। मेरे पास में पर्पल कलर नहीं था तो मैंने ब्लू कलर ऐड कर दिया है और इसे हम मिला लेंगे। हमने जो आइसक्रीम बेस बनाया था ना, बस मैंने उसी से गार्निशिंग कर दी है। गार्निशिंग के लिए आप काजू ले सकते हैं, बादाम, पिस्ता कुछ भी ले सकते हैं। रसमलाई एसेंस को मैंने डाल दिया है बाउल के अंदर और इसमें हम ऐड कर देंगे कलर और सभी को अच्छी तरह से मिला लेंगे।
आइसक्रीम को जमने के लिए हमें फ्रीजर के अंदर ओवरनाइट रख देना है। अब हम गनाश बनाएँगे। मैंने कढ़ाई के अंदर डार्क चॉकलेट डाल दिए आधा कप और इसमें हम डाल देंगे दो से तीन चम्मच दूध और चॉकलेट को हमें मेल्ट करना है। और ये देखिए चॉकलेट हमारी मेल्ट हो चुकी है, इसे हम ठंडा कर लेंगे। थोड़ी सी क्रीम हमारी बच गई है तो इसके अंदर हम डाल देंगे गनाश और इसे बीटर से बीट कर लेंगे। और ये देखिए चॉकलेट बेस हमारा तैयार हो गया है। इसमें कोको पाउडर वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसे हम डाल देंगे टीन के अंदर। चोको चिप डाल के हम इसे मिला लेंगे और इसे भी हम ऊपर से गार्निशिंग करेंगे चोको चिप से और इसे हम रख देंगे फ्रीज़र के अंदर आठ से दस घंटे या तो फिर ओवरनाइट आप इस आइसक्रीम को फ्रीजर में रख दें। और ये देखिए मैंने आइसक्रीम को ओवरनाइट रखा था और मैंने आइसक्रीम को निकाल लिया है। देखिए कितनी क्रीमी बनी है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें और साथ ही मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी करें।